हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर बॉर्डर डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस बॉर्डर डिज़ाइन को आप ladies cardigan, ladies half jacket, girls top, frock, kurti पर अप्लाई कर सकती हैं। इस डिज़ाइन से आप कैप भी बना सकती हैं। इन सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको चार के मल्टीपल फंदे लेकर तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। चार के मल्टीपल देखिए, चार फंदे गिन लीजिए, फिर से चार, फिर से चार, फिर से चार, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके तीन फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं तेईस फंदे, चार के मल्टीपल करके और उसमें तीन फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से इसमें मैंने उल्टी बनाई हुई है। डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा कि इसकी पहली सिलाई कैसे बनेगी। पहला फंदा स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। मैं हमेशा ही उल्टा बना कर लेती हूँ। यहाँ से अब हमारा ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक, दो और ये तीन। इन तीन में से ये जो इसका तीसरा फंदा है, दो को छोड़ देंगे और इस तीसरे को इन दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। अब देखिए, ये एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और इस फंदे को भी सीधा बना देंगे। तो ये देखिए, तीन से वापस हमारे तीन फंदे हो गए। स्टिच को छोड़कर ये जो चार फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार-बार रिपीट करेंगे। तो धागा अपनी तरफ ले आएंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे तो देखिए एक, दो और ये तीन। इन तीन में से इस दो फंदे को छोड़ के ये जो तीसरा फंदा है इसको लेंगे और दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो तीन फंदे से हमारे दो फंदे हो गए हैं। अब फिर से हम तीन बनाएंगे। तो देखिए, एक फंदा ये सीधा बनाएंगे, धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और इस फंदे को भी सीधा बुन देंगे। तो वापस हमारे तीन फंदे हो गए। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करना है, धागा अपनी तरफ ले आएंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे। देखिए एक, दो और ये तीन, तीन में से दो फंदे को छोड़ के ये जो तीसरा फंदा है इसको लेंगे और दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो तीन से दो हो गए। अब वापस तीन बनाने हैं। तो देखिए, एक फंदा ये सीधा बना देंगे, धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और इस फंदे को भी सीधा बुनेंगे। तो देखिए, बीच में जाली से फंदा बढ़ गया है, तो वापस हमारे तीन फंदे हो गए।
धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक, दो और ये तीन। तीन में से दो को छोड़ के इस तीसरे फंदे को लेंगे और इन दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। अब देखिए, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को भी सीधा बना देंगे, तो वापस से हमारे तीन फंदे हो गए। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे ले जाएंगे, एक, दो और ये तीन। तीन में से दो को छोड़ के इस तीसरे को ऐसे लेंगे और दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे, तो तीन से दो हो गए। अब एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को सीधा बनाएंगे, तो जाली से फंदा बढ़ गया। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, इनको उल्टा बनाइए। डिजाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड पर देखिए, जो फंदा सीधी साइड से हमने उल्टा बनाया वो उल्टी साइड पर सीधा बनेगा। जो तीन फंदे सीधे बनाए वो उल्टी साइड पर उल्टे बनेंगे। तो पहला फंदा इसका स्टिच है, उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। तो ये देखिए, स्टिच को छोड़कर ये जो चार फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट करेंगे। धागे को पीछे ले जाएंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर से धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे। फिर से धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ ले आएंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। फिर से धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा और तीन फंदे उल्टे। आपके जितने भी फंदे हों इसी तरह से सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, तो देखिए ये फंदा सीधा और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई पर देखिए, जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बनाने हैं। पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी होगी। यहाँ से ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे और तीन फंदे सीधे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे और तीन फंदे सीधे।
फिर से धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और तीन फंदे सीधे। फिर से धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, इनको उल्टा बनाइए। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। चौथी सिलाई उल्टी साइड से सीधे फंदे पर सीधा बनाना है और उल्टे फंदे पर उल्टा बनाना है। तो देखिए पहला फंदा स्टिच है, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। तो ये देखिए स्टिच को छोड़कर ये जो डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करना है। तो चौथी सिलाई को मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से चार सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। यही चार चार सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करनी है। तो चलिए नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग बता देती हूँ ताकि आगे रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग है और पहली सिलाई है। तो देखिए पहला फंदा स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए, यहाँ से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। जैसे हमने पहली सिलाई यहाँ से बनाई वैसे ही हम यहाँ से बनाएंगे। तो एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक दो और ये तीन, इन तीन फंदे में से दो को छोड़ देंगे, तीसरे को लेंगे, इनके दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो ये देखिए तीन से दो हो गए। तो एक फंदा ये सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे और इस फंदे को सीधा बना देंगे। तो जाली से फंदा बढ़ गया, तो हमारे वापस तीन फंदे हो गए। फिर से धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, ये देखिए एक दो और ये तीन, तीन में से दो को छोड़ देंगे, तीसरे को लेंगे और दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो तीन फंदे से दो हो गए। तो एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और इस फंदे को भी सीधा बना देंगे। तो वापस हमारे तीन फंदे हो गए। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक दो और ये तीन, तीन में से दो को छोड़ देंगे, तीसरे फंदे को इन दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। अब फिर से हम तीन फंदे बनाएंगे। देखिए एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को सीधा बनाएंगे। तो जाली से फंदा बढ़ गया, तो वापस हमारे तीन फंदे हो गए। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक दो और ये तीन, दो को छोड़ देंगे, तीसरे फंदे को लेंगे और दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो तीन से दो हो गए। फिर से हम दो से तीन बनाएंगे, एक फंदा सीधा, धागे को अपनी तरफ करेंगे और इसे भी सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक दो और ये तीन, दो को छोड़ देंगे, तीसरे फंदे को इन दो के ऊपर से पलट देंगे।
अब एक सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को भी सीधा बुन देंगे तो जाली से फंदा बढ़ गया। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, इनको इस तरह से उल्टा बना दीजिए। तो ये इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। यही चार चार सिलाइयाँ आपको इसमें बार बार रिपीट करते जाना है, तो आपका इस तरह से बहुत ही सुंदर सा ये बॉर्डर डिजाइन बनके तैयार हो जाएगा। इस डिज़ाइन को आप बेबी स्वेटर पर भी अप्लाई कर सकती हैं। बेबी स्वेटर पर आप इसे फुल स्वेटर में अप्लाई करेंगी तो बहुत ही सुंदर बनके तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ये नॉर्मल ऊन में बनाना है, जो कि देखिए इस तरह की होती है, तो 10 नंबर की सिलाई यूज कीजिए और अगर प्लाई वाली ऊन में बनाना है तो 9 नंबर की सिलाई यूज कीजिए, तो आपका ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर बनके तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.